हैं, बैठे हुए हैं पढ़ने के लिए, बहुत अच्छी बात है। तो ठीक है, सब लोग एक दूसरे को इन्फॉर्म कीजिए और लाइव आ जाइए। और फाइनली हमको आप बता दीजिए, क्या हमारी आवाज़ आप तक पहुँच पा रही है? आवाज़ मिलनी चाहिए आपको। दो सेकंड के लिए फिक्स करते हैं, फिर आता है। Everything is fine right now. चलिए आ गए साक्षी, आकांक्षा, आरजू, निधि, ज्योति, आकाश, सभी को गुड मॉर्निंग एक साथ। गुड मॉर्निंग सोनेलाल जी। चलिए सब लोग लाइक भी करते रहिए भैया, लाइक कर दीजिए। आवाज़ मिल रही है ना सबको? क्या और नज़दीक करके बोलें? <laughs> आवाज़ मिल रही है। ओके, आप देखिए, अब ये तो आप जानते ही हैं कि ये टाइमिंग आपके बीएससी थर्ड ईयर और सब्जेक्ट जूलॉजी का है। फिर भी हम आपको रोज रोज याद दिलाते रहेंगे, डेली याद दिलाते रहेंगे कि जूलॉजी की टाइमिंग यही है। ऐसा इसलिए क्योंकि हो सकता है कोई नया स्टूडेंट हमसे जुड़े तो उसको इन्फॉर्मेशन मिलनी चाहिए कि नहीं, नौ बजे से दस बजे तक की जो टाइमिंग है वो जूलॉजी और बीएससी थर्ड ईयर की होती है। ठीक है, ओके। अब यहाँ पर जूलॉजी की फर्स्ट पेपर में हम लोग जो डिस्कस कर रहे हैं वो एक्वाकल्चर के अंडर Pisciculture की बात हम लोग कर रहे थे कल। और Pisciculture यहाँ पर पिसी किससे है? फिश से है। और कल्चर यहाँ पर एज it is लिख देते हैं, हिंदी बता देते हैं। मछली तो आप जानते ही हैं ना, मछली का कल्चर यहाँ पर पालन, बस इतना सा आपको समझ लेना है। तो मछली पालन के ही प्रोसेस को Pisciculture के नाम से जानते हैं। तो मछली का पालन पेड़ पे थोड़ी ना किया जाता है, मछली का पालन वाटर में होता है, इसलिए Pisciculture एक पार्ट हो गया एक्वाकल्चर का, फॉर एग्जाम्पल, है ना।
आ रहा है आवाज, आ रही है आवाज। चलिए, तो एनिमल ब्रीडिंग जो यूनिट आपकी चल रही है डियर, वहाँ पर कंटिन्यू करते हुए देखिए आप लोगों ने कहाँ तक लिखा हुआ था, वो पॉइंट आपका था pisciculture done in smaller bodies. First point आप लोगों ने नोट डाउन कर लिया था, है ना। Good morning, good morning Prateek. Prateek तो हमको लगता है कि देर कर देते हैं भाई, आपको जल्दी आना चाहिए। ओके, दूसरा पॉइंट यहाँ पर लिखिए, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, Fish culture इंक्लूड। ऐसे नए लाइन से आप लिखिएगा, मान लीजिए नए पैरा से आप लिखने की कोशिश कर रहे हैं। Fish culture में कुछ बेसिक पॉइंट होते हैं। बेसिक पॉइंट कैसे कैसे होते हैं? आह, क्या बात है, अंदाजे बयां करना ये भी एक काबिलियत होती है बेटा प्रतीक। हम्म, ठीक है, शायराना अंदाज भी अच्छा लगता है, लेकिन कभी-कभी not at all. देखिए Fish culture इंक्लूड में क्या बताएंगे आप? पहला तो यही पॉइंट आप बता दीजिए कि जहां मछली पालन करनी हो उस जगह से सारे अनवांटेड वीड्स को रिमूव कर दीजिए। अगर अनवांटेड वीड्स हैं तो फिश के ग्रो करने के लिए स्पेस कम होगा, इसलिए उनको वहां से रिमूव कर देना हमारे लिए यूजफुल माना जाता है। ठीक है, तो पहला पॉइंट यहाँ पर हम यही लिख देंगे, एलिमिनेशन मतलब बाहर कर देना of unwanted plants from medium where pisciculture occur, है ना। तो ये आप समझिए कि जहां पर Pisciculture होता है या हो रहा है या होना है, वहां से सभी अनवांटेड प्लांट्स को हम रिमूव कर देंगे। तो ये पहला पॉइंट था, इसको आप फास्ट नोट कीजिए जल्दी से। फिर आता है इसके दूसरे पॉइंट पर, दूसरा पॉइंट एनिमल के केस में है, एलिमिनेशन ऑफ अनवांटेड एनिमल्स। ये भी आप माने प्लांट्स को वहाँ से रिमूव करने के साथ साथ एनिमल्स को भी रिमूव करेंगे, ये जैसे कि वो एनिमी की तरह वर्क, शत्रु की तरह वर्क ना कर पाए और हमारी मछलियाँ सुरक्षित रहें। चलिए तीसरा पॉइंट यहाँ पर लिखा हुआ है, आप लोग भी लिखिए, their replacement by desirable organisms कर देता है। एनिमल्स और प्लांट्स यहीं पर एक साथ आ जाएँगे, डिजायरेबल ऑर्गेनिजम्स, है ना भाई। जिस मछली को हम पालने की फिराक में है, हमारे पॉन्ड में वही आके पड़ने चाहिए या उन्हीं को हम ला करके ऐड करते हैं जो डिजायरेबल हैं। डिजायरेबल मीन्स क्या होता है? सुटेबल, जो हमारी इच्छा पर डिपेंड करता है कि हम कौन सी फिश को कल्चर में लाना चाहते हैं। ठीक है, all is well, everything is fine. Answer भी दे दिया करिए भाई, कोई नाराजगी तो नहीं रहती है ना हमसे? हाँ चलिए, तो ये तीन पॉइंट्स हो गए। अब इसके बाद फोर्थ पॉइंट, आप देखिए डियर, यहाँ पर हम क्या कर सकते हैं, कोई मैकेनिज्म नहीं है तो हम भी मजबूर हैं आपको कैसे ज़्यादा समझाएँ, फिर भी हम यहाँ पर कुछ ओवर बोलने की कोशिश करते हैं जिससे इसके ऑल अराउंड बातें आपको समझ में आए। राम कुमार मौर्य जी, चलिए तो ये आप समझने की कोशिश कीजिए बेटा। देखिए इसके बाद हम क्या करना चाहेंगे, एक पॉइंट जल्दी से इसे देख लेते हैं, एलिमिनेशन ऑफ अनवांटेड प्लांट्स। अगर हम मान लीजिए आर्टिफिशियली कोई तालाब बनवाए और उस तालाब में कुछ दिन बाद ऐसे घास फूस या पौधे उग गए जिनकी आवश्यकता है ही नहीं, वो बेकार के हैं, तो उन सारे अनवांटेड प्लांट्स को, वीड्स को हम वहाँ से रिमूव कर देंगे। दूसरे पॉइंट में है elimination of unwanted elements, animals, जैसे मान लीजिए फ्रॉग्स वहाँ पर बहुत ज़्यादा इकट्ठे हैं, कुछ पानी वाले सांप वहाँ पर इकट्ठे हैं, तो हम कुछ ऐसा ट्रीटमेंट करें जिससे वो एनिमल्स वहाँ से रिमूव्ड हो जाएँ। ठीक है, तीसरा पॉइंट, their replacement by desirable organisms, या ऑर्गेनिजम्स के बजाय आप स्पेसीज भी कर दीजिए तो भी सही रहेगा, पहला भी गलत नहीं था, काटने की जरूरत नहीं है, स्पेसीज या ऑर्गेनिजम्स दोनों सही रहेंगे। डिजायरेबल मैंने बताया जो हमारी इच्छा पर डिपेंड है, मतलब अगर एक तरह के एनिमल्स को हम हैबिटाट से हटा रहे हैं तो हम जिसको चाहें उसे रख भी सकते हैं, वो हमारी इच्छा पर डिपेंड करता है, ठीक है। Shailendra Kumar, good morning, good morning dear. चलिए अब यहाँ पर नेक्स्ट पॉइंट देखिए क्या है, वो आप लिखिए, improvement of desirable organisms by cross breeding कीजिए, ज्यादा अच्छा रहेगा, क्रॉस ब्रीडिंग प्रोसेस। ये क्रॉस ब्रीडिंग इतना तो आप जानते हैं ना कि नए नए स्पीसीज के बीच क्रॉस कराने से एक और ऑर्गेनाइज्ड स्पीसीज डेवलप होता है। तो क्रॉस ब्रीडिंग यहाँ पर है ना, क्रॉस ब्रीडिंग का फाइनल रिजल्ट क्या होता है, जैसे हमने ये बताया था आपको सेकेंड ईयर में कि टोमेटो के साथ प्लस क्यों लगाते हैं, पोटैटो को क्रॉस कराया गया था और तब इनकी क्रॉस से पोमैटो डेवलप हुआ था, पोमैटो, या फिर इसको हम किस और नाम से जानते हैं, टोपैटो के नाम से जानते हैं, या फिर इसका नाम होता है फ्लेवर सेवर टोमेटो। यही समझना है, फ्लेवर सेवर टोमेटो मतलब एक ऐसा टोमेटो डेवलप हो जाना जो लंबे समय तक स्टोर किया जा सके, जिसपे कोई इंसेक्ट का इन्फेक्शन ना हो, जिसकी आउटर कोट यानी उसकी स्किन थोड़ी सी मजबूत हो, स्ट्रांग हो, और इसकी ट्रांसपोर्टेशन में भी यूजफुल इजीनेस आपको महसूस हो, वो है फ्लेवर सेवर टोमेटो। आज जो नॉर्मली यूज किया जाता है हाइब्रिड टाइप का टोमेटो, तो टोमेटो, टोमेटो और पोटैटो इन दोनों की क्रॉस से जो ये स्पीसीज मिली है वो किस नेचर की हो गई, वो हाइब्रिड नेचर की हो गई है। अब हाइब्रिड कहने का मतलब हम आपको बताए हैं पहले कि हाइब्रिड जहां कहीं भी हो आप ये जरूर समझिए वो मिक्सचर की बात की जा रही है। तो क्रॉस ब्रीडिंग का मतलब दो स्पीसीज के बीच क्रॉस करा करके मछलियों के नए नए स्पीसीज को ऑर्गेनाइज किया जा सके।
रोडेंट का वीडियो नहीं मिल रहा है, सर्च करना पड़ेगा, सर्च करना पड़ेगा। देखिए अब हम उसको सर्च कर रहे थे, हमको भी नहीं मिल रहा था, इसलिए हम लोग, हमने जो है आप लोगों को शेयर नहीं किया। कोई बात नहीं, मिलेगा तो हम शेयर करेंगे, आप भी सर्च करते रहिए। होता है ना, बहुत ज़्यादा वीडियो हो जाता तो रैंडम हो जाता है, प्लेलिस्ट बनाया नहीं है हमने। अब ये कोशिश करेंगे ना प्लेलिस्ट बना देंगे। जैसे मान लीजिए pisciculture का चल रहा है तो सारे लेक्चर pisciculture में आपको एक साथ मिल जाएं, ऐसा हम बनाने की कोशिश करेंगे। लेकिन उसके लिए टाइम, अभी एग्जाम है हमारा पीसीएस का, टाइम नहीं है। तो क्रॉस ब्रीडिंग आप समझ गए। चलिए इसके आगे की बात हम लोग करेंगे। तो क्रॉस ब्रीडिंग का रिजल्ट क्या होता है डियर? रिजल्ट ये होगा कि हमें बेहतरीन क्वालिटी की फिश डेवलप मिलेगी। अब ऐसा ना किया जाए कि रोहू और भाकुर की क्रॉस करा दिया जाए तो कोई ऐसी स्पेसीज डेवलप हो जाए जो खाने योग्य ही ना बचे। ऐसा नहीं करते हैं, एक कॉमन स्पेसीज के बीच क्रॉस कराते हैं जिसका रिजल्ट अच्छा मिले, है ना। रिजल्ट अच्छा का मतलब ये हो कि उसकी बॉडी वेट बढ़ सके, उसमें टेस्ट क्वालिटी बढ़ सके, है ना, और उसकी ग्रोथ रेट फास्ट हो सके। यही सब होता है यहाँ पर। और क्या नेक्स्ट पॉइंट यहाँ पर है, जो भी रहा हो पांचवें नंबर पर या छठे नंबर पर, जो भी नंबरिंग आप सही कीजिएगा, वो है improvement of substratum by using fertilizers. इसको आप अंडरलाइन कर दीजिएगा। तो हम ये समझना चाहेंगे ये फर्टिलाइजर्स की बार बार बात क्या होती है। जैसे हम ये जानते तो हैं, धान की फसल है, गेहूं की फसल है, शुगर केन की फसल, कोई भी क्रॉप है, वहाँ पर खाद यानी फर्टिलाइज़र, केमिकल फर्टिलाइज़र का यूटिलाइज करके हम अपने फसल की प्रोडक्टिविटी को इम्प्रूव करता है, इंक्रीज करते हैं, ये तो सही है। लेकिन मछली पालन में फर्टिलाइज़र का रोल कहाँ से है भाई? क्या इनको भी खाद की ज़रूरत पड़ती है? पड़ती है। कैसे, किस सेंस में पड़ती है वो आप समझिए। थोड़ा सा आपको इनडायरेक्टली माइंड लगाना होगा, जो हम आपको समझा रहे हैं, पहुंचा रहे हैं वहां तक। ये मान लीजिए हमने बना दिया है पॉन्ड, नीचे लिख देते हैं क्या है ये पॉन्ड है, जिसको आर्टिफिशियली कभी बनाया गया हो, वहां से आप रखिए ध्यान। और इस पॉन्ड में हम लोगों ने मशीन लगाकर वाटर फिल कर दिया। अब क्या करेंगे, इसमें हम चाहेंगे कि कुछ ऐसे फर्टिलाइज़र का यूटिलाइजेशन किया जाए, फर्टिलाइजर्स जिससे जो भी इस एरिया में, लोकेलिटी में एल्गी ग्रो हों, एल्गी ग्रो हों, इनकी फर्टिलाइजर की यूटिलाइजेशन के बाद एल्गी की नंबर ऑफ ग्रोथ, मेटाबोलाइट्स या मेटाबॉलिज्म फास्ट होने से इनमें रिप्रोडक्शन भी फास्ट हो जाए। मतलब सीधे कह लीजिए एल्गी मल्टीप्लाई होने लग जाएं। अब अगर एल्गी अपने नंबर में मल्टीप्लाई होने लग जाएंगे तो हम ये जानते हैं एल्गी को जनरली यूज किया जाता है किस फॉर्म में? फूड के फॉर्म में। फूड फॉर किसके लिए? फिशेज। देखिए समझिए, फूड फॉर फिशेज। अब यहाँ पर हम लोगों का सेंस है कि अगर एक्वाटिक मीडियम में हम फर्टिलाइजर यूज कर रहे हैं तो उस एरिया में जो एल्गी पाए गए हैं या जो डिजायरेबल प्लांट्स हैं जिनको मछलियां फूड के फॉर्म में टेकअप करेंगी, उनकी क्वांटिटी मल्टीप्लाई होकर बढ़ जाएगी। अगर इनकी मल्टीप्लिकेशन होती है तो हम ये कहेंगे कि फिशेस के लिए फूड की एबिलिटी, अवेलेबिलिटी वास्ट होगी, सफिशिएंट होगी, तो मछलियां इनको खाएंगी और उनकी बॉडी की वेट नॉर्मली होगी, ग्रोथ होगी, अच्छी होगी। यही तो हम चाह रहे हैं। भाई मछली पालन हम क्यों करना चाहते हैं, किस लिए करना चाहते हैं? हाँ, मछली पालन दो तरीके के होते हैं। देखिए, घर में भी छोटे-छोटे एक्वेरियम रखे जाते हैं। देखिए, छोटे-छोटे एक्वेरियम रखे जाते हैं जिनमें आपने देखा होगा कभी छोटे-छोटे बल्ब लगे होते हैं, ऑरेंज कलर के, ब्राउन कलर के, वाइट, पिंक, कई तरह की कलरफुल फिशेज होती हैं जिनको हम बहुत महंगे महंगे प्राइस पर खरीद करके लाते हैं, एक्वेरियम में ऐड करते हैं। तो उन मछलियों को शो के लिए, देखने के लिए पाला जाता है, उनको पालने की बात नहीं की जा रही है डियर। यहाँ पर ऐसी मछलियों को पालने की बात की जा रही है जिनको डाइट के फॉर्म में, प्रोटीन सप्लीमेंट के फॉर्म में यूज किया जाता हो, उनकी बात की जा रही है। हाँ, पैसे कमाने के लिए किया जाता हो, सही है, बिल्कुल सही है। तो फर्टिलाइजर इन सेंस आप समझ रहे होंगे ना, जिनसे एल्गी हो या कोई वांटेड डिजायरेबल प्लांट हो, वो मल्टीप्लाई करें और उन्हें फूड के फॉर्म में यूटिलाइज करें फिशेज। ये है इसका फर्टिलाइजर का रोल। तो इम्प्रूवमेंट ऑफ सबस्ट्रेटम, सबस्ट्रेटम मतलब वो बेस, वो आधार जिस जगह पर मछलियों को कल्चर किया जा रहा है या मछलियों का पालन किया जा रहा है by using fertiliser. So simple. अब आप पहुंच गए होंगे वहां तक जो हम आपको बताना चाह रहे थे, ठीक है।
इसके बाद अब ये पॉइंट्स यहाँ पर कंप्लीट हो गए हैं, इंक्लूड वाले पॉइंट्स। आ जाइए एरो वाइज पॉइंट पर, यानी नए पैरा से आप समझिए लिखने की कोशिश करेंगे। आप आप समझे रहिए जैसे आपको बताया जा रहा है ऐसे अगर आप पूरी बातों को समझ जाइए तो मुझे लगता है कि सारे के सारे पार्ट्स आप इजीली लिख पाइएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। ठीक है, चलिए नेक्स्ट पॉइंट आप लिखिए, fish culture has special importance than milk and meat. लिख लीजिए, बढ़िया सा पॉइंट है। यानी मछलियों का यूटिलाइजेशन इतना ज्यादा होता है, इतना पॉपुलर है इनका यूटिलाइजेशन, जितना कि मिल्क और मीट नहीं है। वाओ, बड़ी बात है ये। नेक्स्ट पॉइंट आप लोग लिखिए यहाँ पर dear, fish is protein rich food supplement, ये आप लिख लीजिएगा। तो यहाँ पर डियर आप प्रोटीन रिच को अंडरलाइन कर दीजिएगा, यानी प्रोटीन की कमी को पूरा करने के लिए इनको यूटिलाइज किया जाता है। ठीक है, एक यहाँ पर और पॉइंट है, वो थोड़ा सा अलग टाइप का है, लेकिन लिखना है हम लोगों को, समझना है। बीच में देखिए हम स्टॉप भी करते रहते हैं इसलिए कि आप नोट कर पाइए, इसीलिए थोड़ा सा स्लो मोशन में चल रहा है, कंपटिटिव तो है नहीं है। फिश is comparatively की बात की जा रही है, कंपैरेटिवली मतलब कंपैरिजन किया जा रहा है, cheapest, cheapest food in regards to meat of goat. अब ये सब लिखने की बात है, लेकिन है सिलेबस में तो लिखना पड़ेगा कि मछली गोट या बकरे के मीट से सस्ता होता है, जाहिर सी बात है सस्ता होता है, लेकिन अब ये नौटंकी क्यों है टॉपिक में तो लिखना पड़ रहा है डियर। अब क्या किया जा सकता है इसे, एक नोट पॉइंट करके आप लिख लीजिए, नोट्स में है fish culture is initiated in, initiated मतलब प्रारंभ किया गया, in West Bengal and then spread, फैल गया, स्प्रेड मतलब फैल गया, to all over the India. Word नहीं कह रहे हैं यहाँ पर, इंडिया की बात कह रहे हैं। यानी भारत में मछली का पालन सबसे पहले शुरू पश्चिम बंगाल में किया गया और वहीं से पूरे भारत में फैल गया है। ठीक है, कोई प्रॉब्लम आपके द्वारा कोई मैसेज जरूर डाल दीजिए अगर हो। चलिए तो यहाँ पर नेक्स्ट हेडिंग डाल देंगे। पॉइंट्स ये सब इतने इजी हैं कि इन पर लेक्चर देना हमारे ख्याल से बहुत ज़्यादा सुटेबल नहीं है। तो यहाँ पर देखिए टेक्निक्स ऑफ कल्चर आप हेडिंग ऐड कीजिए, techniques of culture, techniques of culture यानी मछलियों के पालने में, कल्चर करने में सीक्वेंस वाइज कितने प्रोसेस होते हैं। ठीक है, क्या प्रतीक किस बात के लिए आप नो कह रहे हो डियर? अच्छा, कोई प्रॉब्लम नहीं है इसलिए आपने कहा था, कोई बात नहीं, बहुत अच्छी बात है। इसके बाद लिखिए टेक्निक्स ऑफ कल्चर। और हम लोग पहले शॉर्ट में समझने की कोशिश करते हैं, हम आपको टोटल समझाने की कोशिश करते हैं, उसके बाद एक एक पॉइंट जब हम आपको लिखाएँगे तब ऐसा लगेगा नहीं इससे हम फैमिलियर हो चुके हैं। देखिए पहला पॉइंट क्या होता है, आप लिखेंगे नहीं, सिर्फ समझेंगे ध्यान से। पहला पॉइंट होगा collection of eggs and fingerlings, ये पहला पॉइंट हो गया। दूसरा point, eggs transfer to hatching hapa.
नेक्स्ट हो जाएगा fingerlings transfer to nursery pond. Next हो जाएगा now transfer to growing pond, growing pond. इसके बाद हम लोग यहाँ पर जनरल बताते हुए, बनाते हुए ऐसा हम पॉइंट नोट कर लेते हैं। वहाँ पर क्या करेंगे हम, nursed, fed, reared, treatment if required, ऐसा कह लीजिएगा ट्रीटमेंट। और फाइनल प्रोसेस यहाँ पर क्या हो जाएगा, हार्वेस्टिंग या हार, हाँ ठीक है, हार्वेस्टिंग ही रहने देते हैं। अब ये समझने की कोशिश कीजिए, एक एक पॉइंट को हम समझाने की कोशिश में है, जुगत में है। देखिए कलेक्शन ऑफ एग्स मतलब जहाँ पर कोई नदी बह रही हो, जहाँ पर कोई बांध हो, उस जगह पर हम नेटी से बहुत बारीक जिसमें हो, जैसे मच्छरदानी होता है, मॉस्किटो नेट, उसके पोर बहुत पतले होते हैं, इतने पतले होते हैं कि कोई एक्सटर्नल मॉस्किटो या उसका चाइल्ड भी इंटर नहीं कर पाता है। अब ये बात अलग है कि वो बिस्तर से घुसते हुए पता नहीं कैसे अंदर घुस जाता है, आ जाता है, वो अलग की बात है। लेकिन नेटिंग इतनी पतली होती है, उनकी मैसिंग या बुनाई इतनी पतली होती है कि वो अंदर नहीं जा पाते। हाँ हाँ चलिए चलिए, ये सब बातें आपस में ऐसी कोई बातें नहीं कीजिए, ये टॉपिक पे कंसंट्रेट रहिए डियर। अच्छा लगता है थोड़ा आपस में भी बातें अच्छी लगती हैं, लेकिन उससे ज़्यादा हम लोगों को इस पे ध्यान देना है, ठीक है। कोई प्रॉब्लम, अब तो आप सीनियर हो गए हो यार, हम आपको अगर समझाएंगे कि नहीं आप ऐसे नहीं ऐसे चलिए तो ज़्यादा अच्छा नहीं है, आप अपना रास्ता खुद समझ सकते हैं, बड़े हो गए। Collection of eggs and fingerlings, ये कहा जा रहा, मैंने कहा ना कि बह रही नदी से या कोई बांध से जो आर्टिफिशियल बनाया गया हो, वहाँ से हम छानेंगे और छानने पर बहुत ढेर सारे छोटे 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 बिल्कुल राई के जैसे, सरसों के जैसे स्ट्रक्चर्स मिलते हैं, वो होता है मछलियों के एग्स, उन्हें कलेक्ट करते हैं। फिंगरलिंग्स क्या होते हैं, ये इनको कहते हैं चाइल्ड्स।
ऑफ फिशेस, इनको जानते हैं हिंदी में कहा जाता है छावर, ऐसे वो गांव की भाषा में छावर कहता है। और समझने के लिए आप चाइल्ड्स ऑफ फिशेस कहिए, फिंगरलिंग्स छोटे छोटे होता है ना, फिंगरलिंग्स कहता है उनको। तो ऐसा है एग्स जब आप कलेक्ट कर रहे होते हैं तो उन्हीं के साथ फिंगरलिंग्स भी आपको मिलता है, छोटे छोटे बच्चे मिलते हैं उनके। अगर एग्स आप कलेक्ट कर रहे हो तो उनको करेंगे ट्रांसफर हैचिंग हापा। हापा क्या होता है, यहाँ पर अलग टर्मिनोलॉजी मिलेगी आपको। जैसे मान लीजिए ये मच्छरदानी या मॉस्किटो नेट कहता है ना इंग्लिश में से, ये मॉस्किटो नेट है। मॉस्किटो नेट का जो ऐसे बेस होता है वो नीचे की तरफ ऐसे हैंग हो रहा है, ये देखिए, समझिएगा, ये बड़ा सा मॉस्किटो नेट इस तरह से बड़ा सा मॉस्किटो नेट होगा। अब समझिए झोल हम आपको बड़ा सा ऐसे बना के बता देते हैं। अब इनके चारों कॉर्नर पे बम्बू लगा देंगे, जैसे एक बम्बू हो गया, दूसरा बम्बू मीन्स बांस, तीसरा हो गया, ये चौथा हो गया, ठीक है। अब इसी चारों पर हम मॉस्किटो नेट को क्या करेंगे, बांध देते हैं। ये देखिए चारों कॉर्नर पे हमने बांध दिया है और इस मॉस्किटो नेट का बेस जो है वो पानी में नीचे की तरफ लटक रहा है। ये ये बम्बू है जो हमने ज़मीन पे लगा दिया है। अब क्या करेंगे, ये चारों तरफ पानी फिल्ड है, पानी चारों तरफ फिल्ड है। अब इतना पानी ना फिल्ड हो कि ऊपर से भी पानी आए जाए, मॉस्किटो नेट पानी से उभरा हुआ हो, एक्सटेंडेड हो, जिससे कि फिंगरलिंग्स बाहर न चले जाए खुले हुए पानी में। तो मॉस्किटो नेट का एक घेरा बनाया, वो जो नीचे से भी कवर्ड हो, यानी समझिए मॉस्किटो नेट यानी मच्छरदानी को पलट दीजिए, उसका कवर्ड हिस्सा नीचे की तरफ आ जाए और खुला हिस्सा ऊपर की तरफ आ जाए। चारों कॉर्नर बम्बू लगा करके आप पानी में टांग दीजिए। अब उसी में छोटे छोटे फिशेस को, जिनको हम फिंगरलिंग्स कह रहे हैं, उसी में ट्रांसफर कर देंगे या एग्स को ट्रांसफर कर देंगे हैचिंग हापा। और ये हैचिंग हापा जो होता है वो कभी-कभी या बेसिकली मान लीजिए सीमेंटेड होता है, सीमेंट का बना होना चाहिए, जिससे जब वो पानी इधर उधर कभी मूव करता है ना तो उसके एग्स क्रैक होते हैं और एग क्रैक होकर के वो चाइल्ड्स बाहर आते हैं। तो हैचिंग मतलब तो आप जानते हैं कि एग्स का क्रैक होना और चाइल्डहुड का बाहर आना, इसे हैचिंग नाम देते हैं, ठीक है। अब क्या होगा, fingerlings transfer to nursery pond, मतलब एक ऐसा छोटा सा पॉन्ड आपके लिए हो जहां पर फिंगरलिंग्स को रखें, उनको केयर करें, उनके लिए फीडिंग प्रोवाइड करें। जैसे जैसे वो एक नॉर्मल साइज की हो जाएं कि अब इनको हम बड़े तालाब में डाल देंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो क्या बताया हमने, fingerlings transfer to nursery pond, nurse किए, देखभाल किए, खिलाए पिलाए, अब वो थोड़े से साइज के हो गए हैं, तब उनको now transfer to growing pond, अब बड़े वाले तालाब में ले जाकर ऐड कर दीजिए। यानी इस हापा, ये हापा है डियर, हापा मतलब जहाँ पर इनकी हैचिंग कराई जाएगी। फिर कहाँ पर आपने ऐड कर दिया, नर्सरी पॉन्ड में ऐड कर दिया आपने, और फाइनली इसको लार्ज पॉन्ड में, लार्जर पॉन्ड में ट्रांसफर कर दीजिए, है ना, जहाँ पर इनकी ग्रोथ होगी, ग्रोइंग पॉन्ड में ट्रांसफर कर दीजिए। बातें समझ में आ रही हैं? आप जब ग्रोइंग पॉन्ड में इनको ट्रांसफर कीजिएगा तब फिर नर्स्ड खिलाइए पिलाइए, फेड फूड मटेरियल प्रोवाइड कीजिए, रियर्ड ट्रीटमेंट, ये सारे प्रोसेस आप अप्लाई कीजिए, है ना। उसके बाद फाइनली क्या करेंगे, हार्वेस्ट कर लेंगे। गैस निकल रहा है सर बहुत तेज, बंद कीजिए तुरंत। चलिए ठीक है डियर, ठीक है। पानी की बहाव की तरफ मछलियां क्यों चढ़ती हैं, प्रतीक का ये क्वेश्चन है। देखिए उनको ऐसा लगता है ना कि हम जिस एरिया में हैं ये एरिया हमारे लिए लिमिटेड है और जहाँ से पानी आ रहा है वो ब्रॉड एरिया है, तो फिर नैरोअर टू ब्रॉड जाने की कोशिश करती हैं क्योंकि उनको बहुत लंबा एरिया पसंद है, इसलिए वो छोटे से एरिया से निकल बड़े से एरिया में जाने की कोशिश में होती हैं। सो वो उल्टे यानी करंट के अपोजिट, जैसे ऊपर से नीचे की तरफ पानी आ रहा तो उसके अपोजिट जाने की कोशिश में होती है, यही कारण होता है। अब उनके मन की बात कैसे कोई पता, लेकिन ये साइंस में लिखा हुआ है कि वो हमेशा बड़े ब्रॉड एरिया में जाने की कोशिश में होती हैं। ठीक है, चलिए, हर किसी को नया प्लेस अच्छा लगता है तो नए प्लेस पर जाने की कोशिश, ये आप समझ गए ना हार्वेस्टिंग। तो इतने सारे पॉइंट्स हमें टेक्निक्स ऑफ कल्चर में स्टडी करने हैं। तो आप पहली हेडिंग डाल दीजिए एग कलेक्शन एंड हैचिंग, वो है हमारा फर्स्ट हेडिंग यहाँ पर। चलिए, तो यहाँ पर पहला पॉइंट ऐसे फर्स्ट नंबर करके हेडिंग डाल दीजिए, egg collection and hatching. क्या समझ रहे हैं आप? पहले मैंने बता दिया आपको कि एग्स को किसी नेचुरल हैबिटाट से कलेक्ट किया जाता है। एग्स क्यों कलेक्ट करते हैं? अगर एग्स नहीं कलेक्ट करेंगे तो हमको फिंगरलिंग्स डायरेक्टली कहाँ से मिलेंगे? लीस्ट मिलता है। तो जो बड़ी-बड़ी नदियां हैं, जैसे चिल्का झील हो गई, गोदावरी नदी हो गई, वहां पर फिल्टर किया जाता है बड़े-बड़े जाल से। लेकिन जाल की जो मैसिंग होनी चाहिए डियर, बुनाई होनी चाहिए, बहुत बारीक होनी चाहिए, अदरवाइज मछलियों के एग्स मुर्गी जैसे, मुर्गी के अंडे जैसे नहीं, छोटे होते हैं, वो जाल से निकल भी सकते हैं, इसलिए मेस बहुत बारीक होनी चाहिए। ओके, चलिए कंटिन्यू करते हैं। यहाँ पर लिखने की कोशिश कीजिए point wise. Eggs are collected from natural water bodies. अब नेचुरल वाटर बॉडीज मतलब जो पहले से क्रिएटेड हैं, जैसे कोई झील है, कोई नदी है। अब ऐसा भी होता है कि कई कई झील ऐसे हैं जो आर्टिफिशियली बनाए गए हैं पुराने बादशाहों के द्वारा, तो वो नहीं, नेचुरल वाटर बॉडी की हम लोग बात कर रहे हैं। लाइक करके लिख देते हैं यहाँ पर, जैसे चिल्का, चिल्का लेक सुने होंगे आप, चिल्का झील। और क्या, गोदावरी रिवर, गोदावरी रिवर, इन सबको अंडरलाइन कर लीजिए आप। तो ऐसे जगहों से नेचुरल है, नेचुरल वाटर बॉडी है, इन सब जगह से एग्स को कलेक्ट किया जाता है। अच्छा, एग्स को किस फॉर्म में समझेंगे हम? सीड के फॉर्म में समझेंगे, क्योंकि वही एग जब हैच होगा तो चाइल्ड को डेवलप करेगा और चाइल्ड ही नए जनरेशन होते हैं, तो वहां पर इनको हम यूज करते हैं। दूसरे पॉइंट में आप लिखिए, eggs are also collected from बंध। बंध कर लीजिएगा, बंध जहां बंध कहीं पर लिखा हुआ है वहां उसकी हिंदी याद रखेंगे, बांध, है ना, जैसे सराय नाहर बांध, भाखड़ा नांगल बांध, समझ रहे? ऐसे बहुत से बांध होते हैं हमारे इंडिया में बनाए गए हैं नदी के किनारे, जिनका मेन फंक्शन किस लिए बनाए जाते हैं ये, जैसे पानी को ऊपर की तरफ लिफ्ट किया जाता है, बांध बनाएंगे तो आ रही पानी स्टोर होगी ना, तो पानी की ऊंचाई होगी, तो पानी को ऊंचाई से नीचे की तरफ गिराता है, जिससे ग्रेविटी प्रोड्यूस होती है। और ग्रेविटी से, ग्रेविटी में जो एनर्जी होती है उस एनर्जी को टेकअप करके इलेक्ट्रिसिटी बनाया जाता है, प्रोड्यूस किया, बिजली बनाई जाती है, पन बिजली जिसको कहते हैं। अब एक तो हमने कह दिया कि बंद या बांध से बिजली बनाई जाती है, दूसरा जो पानी स्टोर हो रहा है उसको फिल्टर करके आसपास के एरिया को पहुंचाया जाता है, पीने का पानी पहुंचाया जाता है, दो फंक्शन हो गया। तीसरा तो ये भी है ना कि बंद से हम एग्स को भी कलेक्ट कर लेते हैं, तो बंद को हम लोगों ने अलग से क्यों पढ़ा? क्योंकि ये आर्टिफिशियल हैं। चिल्का और गोदावरी किस नेचर के वाटर बॉडीज हो गए? नेचुरल, इसलिए हम लोगों ने इसे सेपरेट करके स्टडी किया हुआ है। ठीक है, चलिए इसके आगे इसी में लिख देते हैं। हम्म, अभी eggs are collected with the help of mosquito netting cloth. यह हमने आपको बताया था कि उस कपड़े से जाल बनी होनी चाहिए जिससे मॉस्किटो नेट बनाया जाता है, मच्छरदानी बनाई जाती है, क्योंकि उसकी मेसिंग या बुनाई बहुत छोटी होती है जिससे मछलियां नहीं निकलती हैं। इसको नोट कीजिए। नेक्स्ट पॉइंट आपके नोट्स में लिखा हुआ है डियर, लिखा हुआ है मतलब हमने लिखा है, उसको बनाया है, फिल्टर किया है सभी जगह से। Now eggs are transferred to hatching pits over hapas. तो हापा हमने समझा दिया था, इसको अंडरलाइन कर लीजिएगा। हापा क्या है मैंने बताया नहीं, या तो वो सीमेंटेड छोटा सा टैंक हो या फिर मॉस्किटो नेट का बना हुआ एक रेक्टेंगुलर फॉर्म में स्ट्रक्चर जिसमें अंडे की हैचिंग करने के लिए स्पेशली बनाया जाता है, उसे, अ, हैचिंग पिट, पिट मतलब गड्ढा या टैंक, हापा कहते हैं। ठीक है ना, इतना सा पॉइंट क्लियर हो चुका होगा। नेक्स्ट पॉइंट यहां पर लिखिएगा, स्मॉल Fingerlings, fingerlings हमने आपको बताया था, childs of fishes are also collected from bunds. ये अंडरलाइन कर लीजिए। मतलब एग्स तो कलेक्ट कर रहे हैं ना, मेन मोटो हमारा एग्स कलेक्ट करना है, लेकिन एग्स कलेक्ट करते समय अगर फिंगरलिंग्स भी मिल रहे हैं तो और अच्छी बात है। इन फिंगरलिंग्स को अब हमें हापा, हैचिंग हापा में नहीं ट्रांसफर करना है, क्योंकि ये हैचिंग होकर के ऑलरेडी फिंगरलिंग्स में कन्वर्ट हुए हैं। अब इनको हम कहाँ नर्सरी पॉन्ड में ट्रांसफर कर देंगे। ये तो पहले स्टेज पर था ना, और ये दूसरे स्टेज पर आ चुके हैं फिंगरलिंग्स। अब इनको तीसरे स्टेज पर डालना है, कहाँ पर? नर्सरी पॉन्ड में, और इनको स्टॉकिंग फूड देना है, खाने पीने के लिए मस्त करना है, जिससे इनकी ग्रोथ अच्छी हो पाएगी। ओके डियर, चलिए इसके बाद हम लोग बात करते हैं। देखिए नेक्स्ट पॉइंट यहाँ पर है, इन्हीं की बात करेंगे हम। These are directly, जो हमने आपको बता दिए वही सारे पॉइंट्स मिलते ही हैं, directly transferred to nursery pond, nursery pond. ये मतलब फिंगरलिंग्स को हैचिंग कराने की जरूरत कहाँ, वो तो ऑलरेडी हैच्ड हैं, अब उनको नर्सरी पॉन्ड में ले जाएँगे। नर्सरी मतलब क्या होता है? नर्स करना, मतलब उनको फूड प्रोवाइड करना, उनकी देखभाल करना, जो भी रिक्वायरमेंट है वो सभी प्रोवाइड करना नर्सरी है। चलिए एक और पॉइंट यहाँ पर है, तो स्पेस नीचे नहीं लिखेंगे हम, स्पेस कम है ऊपर लिखेंगे। देखिए exit and entrance of water should be controlled. ये जैसे आप मछली पालन कर रहे हो, आपने नर्सरी पॉन्ड तैयार कर रखा है और बाढ़ का पानी एक रास्ते से आपके पॉन्ड में इंटर कर रहा है, तो मछली निकल के बाहर जा सकती है अगर आप उसका ट्रीटमेंट किसी जाल से नहीं कर रहे हो। इसका सीधा सा मतलब है अगर कोई पानी तालाब से बाहर निकल रहा है या बाहर का पानी तालाब में इंटर कर रहा है, तो जाने और आने दोनों पर रेगुलेशन होना चाहिए। आप चाहें तो बीच में एक नेट लगा दीजिए जिससे कि मछली आपकी सेफ आपके स्पेशल पॉन्ड में रहें, वहां से ना निकल पाए और ना कोई बड़ी मछली बाहर से अंदर की तरफ उनके साथ आ सके। अगर आप खुला रख रहे हैं, एक नाले से पानी आपके तालाब में आ रहा है और कोई एक दो बड़ी मछली आपके तालाब में आ गई, तो वो सारी छोटी मछलियों को फीड कर जाएंगी और आपके लिए ये अनडिजायरेबल होगा, क्योंकि आपके कार्प को, आपकी क्रॉप को डिस्ट्रॉय कर रहा है। कार्प किस लिए लगा रहा है? एनिमल्स के लिए, एनिमल्स की बॉडी के लिए, मछलियों के लिए, झींगा के लिए जनरली कार्प वर्ड का इस्तेमाल करते हैं डियर, सी ए आर पी। इनको हम क्रॉप भी कह सकते हैं। क्यों? कार्प तो एनिमल्स के लिए हमने बता दिया, क्रॉप क्यों? क्योंकि वो हम फसल की तरह उगा रहे हैं, पाल रहे हैं, उनको कल्चर कर रहे हैं, इसलिए वो क्रॉप है। बोथ वर्ड आर एप्लीकेबल। चलिए ये हो गया आपका। अब हम लोग यहाँ पर हेडिंग डाल देंगे डियर, वो बिना किसी नंबर के है, हैचिंग हापा। आपकी नेक्स्ट हेडिंग क्या है? हैचिंग हापा। और ये हमने आपको बता दिया है, हैचिंग हापा या तो सीमेंटेड हो या फिर नेट के बने डुअल लेयर्ड होने चाहिए। डुअल लेयर्ड का सेंस आप समझिएगा, एक लेयर अंदर हो और उसी के बाहर लगा हुआ दूसरा लेयर हो, और ये नेट के बने हो। किसके बने हो? नेट, जाल के बने हो। मान लीजिए एक छोटी मच्छरदानी है, एक बड़ी मच्छरदानी है, तो बड़ी मॉस्किटो नेट को पहले रखे, उसके अंदर छोटी मॉस्किटो नेट को रख दिया, और पानी में है वो हापा के फार्म में। जैसे हमने कहा नहीं था कि इनको बम्बू से चारों कॉर्नर बांध दीजिए, जिससे कि ये टंगे रहेंगे ऊपर की तरफ, मछलियां बाहर नहीं निकल पाएंगी। और नीचे का जो झोल है, जो स्पेस है, इस स्पेस में छोटे-छोटे फिंगरलिंग्स पानी में डिप्ड हैं, डूबे हुए हैं। यही इसका। अब जैसे जैसे फिंगरलिंग्स बड़े होंगे ना, वो थोड़े से मोटाइल होंगे, एक्टिव होंगे, तो वो निकल कर पहले वाले से दूसरे वाल में आ जाता है। अब समझिए, जब पहले से निकल दूसरे में आने लायक माने एक्टिव हो जाएंगे, तब हम समझ जाएंगे कि वो अब तैरने लायक हो गए, वो अपने फूड की तलाश खुद कर सकते हैं। तब उनको यहाँ से हापा से निकाल स्टॉकिंग पॉन्ड में ऐड कर देंगे। स्टॉकिंग पॉन्ड क्या होता है? जहाँ पर इनका स्पेशल फीडिंग प्रोवाइड किया जा सके, वो हापा के बाद होगा स्टॉकिंग पॉन्ड। तो डियर, आज के लिए हम लोग इतना ही रखेंगे, हापा नेक्स्ट डे स्टडी किया जाएगा, ठीक है। तो आप सब लोग हमारा साथ दे रहे हो, ये पढ़ना तो अलग की बात है, साथ जुड़े रहना मतलब स्पेशल बात होती है, साथ देना। इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। सभी लोग थम्स अप कीजिए अगर सेटिस्फाइड होते हैं, अच्छा लगता है, समझ में आता है तो। हाँ ठीक है, बिल्कुल बिल्कुल थम्स अप आप लोगों का आ रहा है। कोई भी क्वेश्चन हो डियर आप ज़रूर पूछिए, बिना किसी प्रॉब्लम के हम आपको बताएंगे, ठीक है। अभी थोड़ी सी मेहनत अपने लिए भी ज़्यादा हो रही है, क्योंकि 11 अक्टूबर को लगा हुआ है यूपीपीसीएस का एग्ज़ाम, इसलिए तो एक फाइनल और बात कहना चाहेंगे हम कि सितंबर देखिए लग चुका है और 15 सितंबर तक 1000 सब्सक्रिप्शंस होने चाहिए। वो आपकी जिम्मेदारी है, आप सब लोग सब्सक्राइब कीजिए, जो नए हैं उनसे करवाइए भी। और एक मेन पॉइंट कि सभी लोग फीस जमा करके एडमिशन जरूर करवा लीजिए सितंबर की। अगस्त की जिनकी बाकी है वो अगस्त की फीस ईमानदारी से पे कर दें, ठीक है। आज के लिए बस इतना ही। Take care and bye.